Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. So guys आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप यूज करते हैं vivo Y twenty, Y twenty one या Y22 कोई सा भी फ़ोन यूज करते हैं तो आजकल आप लोग देख रहे होंगे नोटिफिकेशन ड्रावर ओपन करने के बाद वहां पे आपको Device Control का ऑप्शन देखने को मिलता है। यह क्या है, इसको आप लोग ऑफ कैसे करेंगे, इसकी पूरी डिटेल आज की इस छोटी सी वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो के एंड तक बने रहेगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं Device Control का ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आ जाते हैं, एक यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है cat control का। अब मैं cat control पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन हमारे सामने आ जाते हैं, वाटर बबल का है, फ्लूइड ब्लो का है और यहाँ पे टोए का ऑप्शन है। तो यहाँ पे तीनों पर मैं यहाँ पे चेकबॉक्स पर क्लिक करके सेव पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं दो सौ एम एल, इसको मैं कट करके फिर से कर दे रहा हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं मैं ओपन करता हूँ, डायरेक्ट यहाँ पे cat control open हो जाता है। अब इसको हम यहाँ से भर सकते हैं। अभी मैं आपको इसका यूज बता रहा हूँ या यूज नहीं, ये सारा कुछ बताऊँगा। यहाँ आप देख सकते हैं फ्लूइड है, इस पर क्लिक करके आप लोग इसको फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं डबल टैप करके, और टॉय के ऑप्शन पर भी डबल टैप करेंगे या सिंगल टैप करेंगे तो यहाँ पे ये जो है टैप टू यूज यहाँ आप देख सकते हैं ये भर जाता है। दोस्तों एक प्रकार से कहें तो ये एक प्रकार से ये सभी फ़ोनों में लगभग जो भी नए फ़ोन आए हैं इनमें ये Device Control का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जो कि बेकार है एकदम। आप इसको ऑफ करना चाहते हैं तो ऑफ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊँगा कैसे यहाँ से हटाना है, ये ऑफ भी नहीं होता है। तो मैं यहाँ पर नीचे जो पेंसिल का आइकान है इस पर क्लिक कर दूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे Device Control को यहाँ पे नीचे लेते आऊँगा। यहाँ पे नीचे लाएंगे और स्लाइड करके छोड़ देंगे। इसके बाद बैक आ जाएंगे। अब यहाँ से Device Control गायब हो जाता है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं Device Control कहीं भी नहीं दिखाई देता है। बस एक ही यही रास्ता है दोस्तों। आप कितना भी वीडियो यूट्यूब पर देख लीजिए या कहीं भी देख लीजिए, आपको इसको ऑफ करने का फीचर कहीं भी नहीं मिलेगा, क्योंकि इसको ऑफ हम कर ही नहीं सकते, क्योंकि ये हो सकता है अगले अपडेट में ये प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाए वीवो की तरफ से, लेकिन आप लोग अभी तक ऐसे ही आपको काम चलाना होगा।